हाई गाईस आज मैं आपके लिए एक और वीडियो लेके आया हूँ और इस वीडियो में मैं आपको बताने जा रहा हूँ कि विंडो के अपडेट कैसे डिसेबल करते हैं अगर आपके सिस्टम पर विंडो के अपडेट आ रहे हैं और आप चाते हैं उनको बाद में चैबल करते हैं Windows 7 में Windows 8 में और Windows 10 में यही हमारा आज का टोपिक है तो अभी तक आप आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए तो चलिए शुरू करते हैं आपको कंप्यूटर पर रैड क्लिक करके सबसे नीचे सर्विस एंड अप्लिकेशन का एक उप्शन आता है उसको एक्स्ट्रेट कीजिए वहां पे सर्विस है सर्विस पे क्लिक कीजिए अब इसको मैक्सिमाईज कर देते अच्छी दरह से दिख जाए ताकि आपको डबलू प्रेस करना है डबलू प्रेस करेंगे तो कीजिए नैसी चुल क्लिक करके दुबारा देखता हुए सर्विस बिल्कुल बंद हो गई है तो मैं दुबारा बताने जा रहा हूं के साथ R की प्रेस करना उसके बाद आपको टाइप करना है services.msc और OK कर देना है तो देखिए वही विंडो ओपन होगी तो वही आपको डबलू प्रेस करना है और करना है तो यही आसन सबसे आसन तरीक है और अगर बाद में आप चाहते हैं कि आप मेरे को विंडो अपडेट करना है तो इसको स्टार्ट कर दीजिए उसके बाद आपकी विंडो अपडेट्स आने शुरू हो जाएंगे तो दोस्तों कैसा लगा यह वीडियो प्लीज लाइक करना ना बूले और हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लिजिए जब आप कोई वीडियो देखते रहते हैं वीचे सब्सक्राइब को एक ओप्शन आता है उसको क्लिक करना ना बूले थैंक्स पर वाचिंग बाबाए